सत्ता के दबाव में आकर झूठे मामले बना रही पुलिस, गोटेगांव कांड के मामले को लेकर आरोपित बनाए हैं। पक्ष के परिजनों ने की निष्पक्ष जाँच की मांग। गोटेगांव में पारिवारिक विवाद को लेकर चल रही दो पक्षों में आपसी रंजिश के चलते खूनी संघर्ष बीते दिनों से चलता आ रहा है। सबसे पहले अर्जुन मालगुजार पर ऋषिराज पटेल, गिरवर पटेल सहित अन्य लोगों पर मारपीट का आरोप लगा था और नौ व्यक्तियों के खिलाफ धारा 307 के तहत मामला भी दर्ज हुआ था। इस घटना को लेकर ऋषिराज पटेल के परिजनों ने पूरे मामले को झूठा बताते हुए पुलिस की कार्यवाही पर सवाल खड़े किए और पूरे मामले में निष्पक्ष जाँच की मांग की। आरोपित के परिजनों का कहना है कि ऋषिराज पटेल एवं अन्य की बेगुनाही के पूरे सबूत उनके पास हैं, जिसे पुलिस के समक्ष प्रस्तुत भी किया गया, लेकिन पुलिस राजनीतिक दबाव के चलते लगातार झूठे मामले बना रही है। बीते दिन भी गन शॉट की घटना के मामले में एफआईआर दर्ज की गई, जबकि जिन व्यक्तियों के नाम घटना को कारित करने में शिकायत में दर्ज कराए गए हैं, वह जिले के बाहर। ऐसे में परिजनों ने पूरे मामले में मीडिया के सामने पूरे घटनाक्रम को लेकर सत्ता का दुरुपयोग एवं पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े करते हुए निष्पक्ष जाँच की मांग की है, ताकि किसी भी निर्दोष के ऊपर कोई कार्यवाही गलत तरीके से ना हो सके।
अध्यक्ष गोटेगांव। मेरे रिश्तेदार हैं जो ऋषिराज पटेल मालीवाड़ा, उन अभी वार्ड क्रमांक चार से निर्वाचित हुए हैं कांग्रेस पार्टी से। उनको राजनीतिक बस झूठा फंसाया जा रहा है। दस तारीख की घटना में वो लोग नहीं थे। दस तारीख की घटना में ऋषिराज पटेल सीसीटीवी फुटेज में घर में उपस्थित थे। ऋषिराज पटेल, गिरवल पटेल, देवम पटेल और मुकेश पटेल चारों लोग दस तारीख की घटना में सीसीटीवी फुटेज में थे। फिर भी उनको उस मामले में फंसाया जा रहा है। उसमें गन शॉट हुआ ही नहीं था। डॉक्टर द्वारा गोटेगांव में मुलायजे में गन शॉट शो नहीं था, जबकि जबलपुर में जाकर उसको गन शॉट शो करके उनके ऊपर 307 का मामला हुआ है। अभी 19 तारीख की घटना को, जिसमें ऋषिराज पटेल और अन्य लोगों का नाम लिया जा रहा है, वो नरसिंहपुर ज़िले में नहीं थे। और 19 तारीख की घटना में मर्सिडीज कार द्वारा बताया जा रहा है कि इससे आए हैं, जबकि मर्सिडीज कार उन्हीं के बहनोई ऋषिराज पटेल साड़ीवाड़ा वालों के यहाँ पे एक हफ़्ते से सीसीटीवी कैमरा में खड़ी है। उसकी मैं आप लोग को फुटेज भी दे सकता हूँ। उनको रंजिश बस फंसाया जा रहा है। इसी घटना के संबंध में 18 तारीख को नीलेश सरवटिया कोसीवाड़ा के कोसीवाड़ा से हैं और अजेंद्र राजपूत की एक ऑडियो रिकॉर्डिंग है, जिसमें नीलेश सरवटिया बता रहे हैं कि इनको फर्जी केस में फंसाया, चार पाँच फर्जी केस में फंसाया जाएगा, आप लोग सतर्क हो जाओ। और उन्नीस तारीख को ये घटना घटित हो जाती है। मैं शासन प्रशासन से निवेदन करता हूँ कि मेरे जो रिलेशन में है कांग्रेस पार्टी से सदस्य, जनपद सदस्य ऋषिराज पटेल है, उनको किसी भी अपराध में झूठा ना फंसाया जाए। जो भी एफआईआर करता है पहले उस एफआईआर की जांच की जाए, घटना की जांच की जाए, तभी उस मामले में कार्रवाई की जाए।
तो क्या लग रहा है आपके मतलब एक के बाद एक की झूठी एफ I R क्यों हो रही है? सर प्रशासन क्यों कर रहा है?
प्रशासन राज सत्ताधारी जो नेता हैं उनके दबाव में आके झूठी कार्रवाई करा रहा है।
अच्छा क्या मांग करेंगे प्रशासन से आप?
प्रशासन से ये मांग करेंगे कि जो भी एफआईआर हो रही हैं उनकी जांच करा के जो झूठे मामले बनाए जा रहे हैं उनको काटा जाए हम लोग के नाम, और जिनने घटना करी है उनको आप पकड़ें।
हाँ।
प्रशासन को 11 तारीख को हम लोगों ने एसपी ऑफिस में जाके आवेदन दिया है, डीजीपी को दिया है, आईजी साहब को दिया है। सुना है डीजीपी के यहाँ से जांच के आदेश हो गए हैं, पर अभी तक इस मामले में जो पहले 307 का मामला था 10 तारीख का, उसमें अभी तक कोई जांच शुरू नहीं हुई है। और 19 तारीख को फिर ये घटना हो गई है, जिसमें वो लोग तो बाहर थे, नरसिंहपुर ज़िले में थे नहीं, फिर भी उनके ऊपर घटना में नाम आ रहा है।
अगर आप लोगों के साथ न्याय नहीं होता तो फिर आगे क्या कदम उठाएंगे आप लोग?
अब हम लोग अभी तो ज्ञापन दे रहे हैं, फिर देखते हैं जो पार्टी आदेश करेगी कि अपने कार्यकर्ताओं को बचाने के लिए, रिश्तेदार को बचाने के लिए करेंगे, धरना देंगे, प्रदर्शन करेंगे, शासन से मांग करेंगे।
क्या नाम है आपका?
अरविंद पटेल, यूथ कांग्रेस अध्यक्ष गोटेगांव।